Hi beautiful angels, welcome to divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है Renu और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक और सैंड रीडिंग। तो सैंड रीडिंग से पहले मैं अनाउंस करना चाहती हूँ जो 11 जनवरी को मेरा नया कोर्स सेकंड बैच है ये स्टार्ट हो रहा है, मैजिकल ग्रेटिट्यूड कोर्स। पूरे वन मंथ का कोर्स है जिसमें 28 डेज़ की एक्टिविटीज़ जो हैं एवरी डे करनी है, जिसके लिए सिर्फ 10-15 मिनट का चाहिए काम काम करना है आपको एक्टिविटीज़। और एक्टिविटीज़ क्या होंगी वो हिंदी और इंग्लिश में मैं ग्रुप में शेयर करूँगी, वीडियोस भी शेयर करूँगी जो आप वॉच करोगे, डेली एक्टिविटी करोगे और वन मंथ के बाद आप बिग बिग डिफरेंस देखने वाले हो। बहुत कुछ आप रिलीज़ कर पाओगे, आपका आपके सबकॉन्शियस माइंड में भी और कॉन्शियस माइंड से भी आप बहुत कुछ रिलीज़ कर पाओगे। तो इसका फ़ायदा उठाइए। नेक्स्ट टाइम पता नहीं मैं कब कर पाऊँगी इस कोर्स को, तो प्लीज़ अगर आप करना चाहते हो ये वन मंथ का, जिसकी फ़ीस सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ है, तो मुझे जल्दी से कांटेक्ट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर जिसको आप प्लस वन लगा के मुझे ढूंढ सकते हो, क्योंकि इंटरनेशनल नंबर है तो आपको प्लस वन लगाना पड़ेगा। और साथ में आप मुझे ईमेल भी कर सकते हो अपना व्हाट्सएप नंबर, तो भी मैं स्टूडेंट्स को कांटेक्ट कर रही हूँ। तो जल्दी से डिसाइड कीजिए और मुझे कांटेक्ट कीजिए। तो अब स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग से। सैंड रीडिंग का आज का टॉपिक होने वाला है ईश्वर कृष्णा आपकी ज़िंदगी में क्या भेज रहे हैं। तो ये मुझे टॉपिक मिला है आज का, तो देख लेते हैं आज की रीडिंग कि क्या आने वाला है आपकी ज़िंदगी में। ईश्वर भगवान आपकी ज़िंदगी में क्या भेज रहे हैं। एक तो आप बहुत सुंदर लगने वाले हो या सुंदर ऑलरेडी लग रहे हो, आप चमक रहे हो, आप <laughs> कॉन्फिडेंस आपका बढ़ रहा है। किसी तरह के एक बड़े चैलेंज से आपको बाहर निकालने वाले हैं ईश्वर। और ये चाहे आपकी थिंकिंग ही क्यों ना हो कि आपको आप नेगेटिव सोचा करते थे, उस वजह से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, तो पहले आपको पॉजिटिव थिंकिंग पॉजिटिव किया जाएगा, फिर आप आगे जो भी करना चाहते हैं वो कर पाएंगे। किसी के लिए कोई ये चैलेंज हो सकता है कि जिस चैलेंज में से आप गुजर रहे हो राइट now, वो चैलेंज में से आपको निकाला जाएगा, सोल्यूशन दिया जाएगा आपको, कोई ना कोई सोल्यूशन आप तक पहुंच जाएगा। तो आपको बस वो उसको उसके साथ काम करना है। सोल्यूशन कोई भी हो सकता है, कोई कोर्स हो सकता है, कोई भी आपकी रेमेडी हो सकती है, कोई मेडिटेशन, कुछ भी हो सकता है जिसके साथ आपको काम करने की ज़रूरत है।
जो भी लोग किसी ट्विन फ्लेम या सोलमेट का इंतज़ार कर रहे हैं तो उनकी लाइफ में सोलमेट आ रहे हैं। और ये मुझे वर्ड रेस्क्यू भी सुन रहा है, तो किसी तरह की रेस्क्यू भी होने वाली है यहाँ पर। यानी कि अगर आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ रहे थे या लोनलीनेस में थे या किसी तरह की आपको हेल्प चाहिए थी, तो वो सोलमेट आपको किसी ना किसी तरह की हेल्प, ये सोलमेट कोई भी हो सकते हैं, soulmate family members, partner, friends, relatives, कोई भी, राइट। तो आपको कोई ना कोई रेस्क्यू करने आ रहा है। वो रेस्क्यू अगेन ऐसा हो सकता है कि आपको किसी ने कोई हेल्प, समय पे हेल्प कर दिया आपको, किसी सिचुएशन, किसी मुसीबत में से बाहर निकाल दिया गया, तो आपको किसी ना किसी तरह की हेल्प भेजी जा रही है यहाँ पर। तो ईश्वर ये आपको किसी ना किसी रूप में कोई हेल्प आपको भेज रहे हैं, जो आपको इस चैलेंजिंग टाइम पे आपकी हेल्प मिल जाएगी आपको, जिस भी चैलेंज से आप गुजर रहे हो, किसी तरह का सोल्यूशन मिल जाएगा आपको, किसी तरह की गाइडेंस मिल जाएगी आपको। तो ये आ, होने वाला है। और क्या ईश्वर भेज रहे हैं आपकी लाइफ में? <laughs> जो लोग मैरिज के लिए पार्टनर की वो कर रहे हैं, उनकी लाइफ में एक प्रिंस प्रिंसेस <laughs> ज़रूर आ रहे हैं वो। You know एक एनी फॉर्म में हो सकता है कि आपको लव मैरिज करवानी है या you know arrange. तो जो लोग काफ़ी देर से एक पार्टनर की तलाश कर रहे हैं तो वो तलाश उनकी पूरी होने वाली है, यानी कि लव की एंट्री है उनकी लाइफ में। <laughs> किसी ना किसी रूप में लव की एंट्री है वो। आ, आप कंसीव होते भी नज़र आ रहे हैं, जो कंसीव के लिए जो मदर्स, जो पे जो यहाँ पर पेरेंट्स बनना चाहते हैं तो उनकी वो मुराद भी पूरी होने वाली है। तो आपके लिए फर्टाइल टाइम हो सकता है कंसीव करने के लिए, तो नया मेहमान आने की आपको आप वो कर सकते हो। <laughs> और कईयों की लाइफ में एक ये फर्टिलिटी का टाइम जो है, आप अगर बेबी नहीं तो आपकी लाइफ में कुछ प्रोजेक्ट भेजा जाएगा, कोई नया काम, कोई न्यू बिगनिंग जिसके ऊपर आप काम कर सकते हो, तो एक पॉजिटिव एनर्जी की आ, के साथ, यानी कि ग्रोथ के लिए आपकी। तो जो पेरेंट्स पेरेंट्स बनना चाहते हैं जो लोग, राइट, तो उनके लिए वो फर्टिलिटी, वो बेबी वो कर पाएंगे। और साथ में जो लोग किसी प्रोजेक्ट, किसी नई बिगनिंग की वेट कर रहे हैं, वो उसको, उनको वो अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी यहाँ पे इस समय में।
ताकि वो आगे बढ़ पाएँ, ग्रो कर पाएँ। तो ये ईश्वर भेज रहा है आपकी लाइफ में। कुछ लोग यहाँ पर सोल फैमिली, तो कहीं ना कहीं आपका काम आगे इतना बढ़ जाएगा, प्रोग्रेस करेगा जो भी आप काम करते हो, राइट। तो आपको काफ़ी सारे सोलमेट से कनेक्शन है यहाँ पे, सोल फैमिली से आप जुड़ने वाले हो। सबके लिए नहीं रेजोनेट होगा, बट देखो जिसकी शादी हो रही है उसको शादी करने से उसके सोल फैमिली मिल जाएगी, पार्टनर एंड इन लॉज सब लोग, राइट। वो नए लोग उनकी ज़िंदगी में आएंगे तो वो उनके सोल फैमिली सोलमेट्स हो सकते हैं। तो किसी न किसी रूप में, तो कोई काम नया शुरू कर रहा है तो वो अट्रैक्ट कर रहा है सोल फैमिली के um, के कनेक्शन में आने वाला है, या कोई किसी को हेल्प चाहिए कहीं um, तो uh, किसी न किसी रूप में ईश्वर जो है आपके लिए हेल्प भेज रहे हैं। तो ये सबकी लाइफ में अलग-अलग कि अलग-अलग रूप में ये वो होगा, हेल्प प्रोवाइड की जाएगी, किसी को सोल्यूशन दिए जाएंगे, गाइडेंस दी जाएगी। जो भी जिस तरह का भी कोई चैलेंज फेस कर रहा है उसको चैलेंज में से बाहर निकालने के लिए उसको उस तरह की हेल्प दी जाएगी, राइट। यहाँ पर किसी तरह कोई ह्यूमैनिटी, कोई सोसाइटी हो सकती है, कुछ भी ऐसा, जैसे ओल्ड एज होम होते हैं, कुछ भी ऐसा जहाँ पर आप काम कर सकते हो, अपने रिसोर्सेज को शेयर कर सकते हो या किसी की हेल्प कर सकते हो। कोई होमलेस है तो आप उनकी हेल्प कर सकते हो मनी के साथ कि उनका घर बन जाए, चाहे छोटा सा ही हो लेकिन अपना घर हो। कोई होमलेस है उसको किसी तरह से कि फूड की, कपड़ों की हेल्प कर देनी, या किसी सेंटर, किसी सेंटर को ओपन करवाना, या कोई सेंटर स्टार्ट करना, या एनिमल्स की रेस्क्यू करना, कुछ ऐसा भी आप लोगों ने अगर सोचा हुआ है तो वो आप देखोगे कि अब आप वो शुरू कर पाओगे। वाह, ब्यूटीफुल मैसेज। और कई लोग जो है पेट को अडॉप्ट करना चाहते हैं तो वो पेट भी आपकी लाइफ में भेजा जाएगा, जो आपकी हीलिंग में, आपकी लाइफ में फिर से कंपैशन को भर देगा, फिर से प्यार, प्यार को भर देगा और आपकी हीलिंग में हेल्प करेगा। तो और ज़्यादा खुशियाँ और प्यार बढ़ेगा आपकी फैमिली में। तो अगर आप पेट के बारे में सोच रहे हैं, आपके बच्चे <laughs> आपके बच्चे सोच रहे हैं किसी पेट को लेने के लिए, तो वो भी ईश्वर आपकी लाइफ में भेज रहे हैं। किसी तरह की हेल्प प्रोवाइड करना चाहते हो आप, राइट, जैसे होते हैं ना जैसे स्पेशल नीड किड्स होते हैं या फिर ब्लाइंड बच्चे होते हैं, उनके स्कूल्स में किसी भी तरह की हेल्प अगर आप प्रोवाइड करना चाहते हो तो वो आपको अब किसी न किसी रूप में इस तरह की अपॉर्चुनिटी, इस तरह के रिसोर्सेज या आपको याद करवाया जाएगा कि आपको ये करना है। इस तरह से आप अपने आप को वो इंस्पायर फील करोगे कि हाँ अब वो मोमेंट आ गया है जिस मोमेंट का शायद आपने इंतज़ार किया था। किसी भी तरह से उसकी बिगनिंग है यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मैं देख पा रही हूँ। वाह। और कुछ लोग किसी मनी की कमी की वजह से ये सोच रहे थे कि हाँ अभी रिसोर्सेज इनफ नहीं है, मनी इनफ नहीं है, तो कैसे करें अगर वो हेल्प करना चाहते हैं। तो अब उनको किसी न किसी तरह उनकी ग्रोथ होगी, अबंडेंस भेजी जाएगी उनकी लाइफ में, ताकि वो जो मन में उन्होंने रखी हुई है ना, एक आस रखी हुई थी या एक एक अच्छी इंटेंशन रखी हुई थी लोगों की हेल्प करने के लिए किसी न किसी रूप में, चाहे ह्यूमन बीइंग्स हैं चाहे एनिमल्स हैं, तो वो वो अब वो उसके ऊपर काम कर पाएंगे। तो ये किसी न किसी तरह की ग्रोथ, अबंडेंस आपकी लाइफ में, आपके अबंडेंस के दरवाजे खोले जाएंगे, ताकि आप किसी की हेल्प करते हुए आपको सोचना ना पड़े कि अरे मेरे पास इनफ होगा या नहीं होगा, मेरी थाली में खाना होगा या नहीं होगा। तो इस तरह की आपको अब कमी महसूस नहीं होगी। तो जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, अगेन कुछ मैसेजेस आपके साथ करेंगे रेजोनेट, या ये भी हो सकता है कि सारे मैसेजेस आप रेजोनेट करें आपके साथ। वाह, ये बहुत मैसेज इमोशनल है कि जितने आंसू आपकी आंखों से बहे हैं ना, उतने ही गिनती के आपकी खुशियाँ आपकी लाइफ में भेजे जाएंगी। ईश्वर कृष्णा आपकी उतनी ही खुशियाँ आपकी लाइफ में भेजी जाएंगी, ताकि आप खुशी में रो सकें आप, राइट। होता है ना कि हम लोगों को इतनी खुशी मिल गई कि हम आ, खुशी के आंसू आने लग गए। <laughs> इस मैसेज से मैं भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई। तो कहीं ना कहीं आपके यूनिवर्स, आपके ईश्वर ने आपके आंसू वो काउंट किए हैं, तो उतनी ही खुशियाँ आपकी लाइफ में आने को रेडी हैं। ये ईश्वर आपकी लाइफ में भेजने वाले हैं। ये पंख जो है मैं दिखाना चाहती हूँ, ये ऊंची जगह पे पड़ा हुआ था, ये अपने आप अभी गिरा है, मोर पंख। <laughs> रिसोर्सेज की कमी नहीं होगी आपकी लाइफ में। तो आपको भरपूर इस समय का फ़ायदा उठाना है कि जो भी आ रहा है वो उस वजह से आ रहा है, जो अबंडेंस आ रही है, रिसोर्सेज आपकी लाइफ में आ रहे हैं। चाहे कोई अचानक से स्ट्रेंजर आके आपकी कोई हेल्प कर गया, आपको उम्मीद नहीं थी, इस तरह के मिरेकल्स भी हो सकते हैं आपकी लाइफ में। वो इसलिए क्योंकि किसी न किसी रूप में आपको हेल्प प्रोवाइड की जाएगी अबंडेंस की, रिसोर्सेज की, ताकि आप जो करना चाहते हैं अब वो आप कर सकें। ठीक है, तो आज ही मैंने एक, यहाँ पे भी वो मैसेज आ रहा है, मैं बताना चाहूँगी कि आज ही मैंने एक वीडियो सुनी थी कि 30 साल बाद जो है शनिदेव वक्री हो रहे हैं। जब वक्री होते हैं तो ऑब्वियसली जिन्होंने भी अच्छे कर्म किए हैं अब उनको जस्टिस मिलेगी, राइट। जिन्होंने जैसे भी कर्म किए हैं तो अच्छे कर्मा करने वालों को उनका फल मिलेगा। तो इसलिए शायद ये वीडियो को भी मैसेज मुझे दिया गया है कि आपको जो भी आपने जिस चीज़ के भी आंसू बहाए हैं ना, तो वो उनको गिनती की आपको हैप्पीनेस प्रोवाइड की जाएगी, खुशियाँ प्रोवाइड की जाएगी। तो बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए आपको और अपना दिल साफ रखिए। ये नहीं करना कि हाँ उसने दुख दिया, उसने दुख दिया, अब उस उस एनर्जी में नहीं रहना हम लोगों को, राइट। अब हम लोगों को जो आगे रास्ता तय करना है उसके बारे में प्लानिंग करनी है। जो आगे हम लोग करना चाहते थे, जो आप लोग कितनी सालों से शायद डिसाइड कर रहे थे कि हाँ मुझे मौका मिले तो मैं ये करूँगी या मुझे मौका मिले तो मैं वो करूँगा, जो भी आपने सोचा हुआ था किसी भी तरह से हेल्प प्रोवाइड करनी, अलग अलग तरीक़ों से हेल्प प्रोवाइड करनी, <clears throat> वो अब आपको मौका दिया जाएगा। तो ये ईश्वर आपकी लाइफ में भेजे जाए भेज रहे हैं सारी ये खुशियाँ, अबंडेंस, रिसोर्सेज, हेल्प करने वाले लोग आपकी लाइफ में आएंगे। तो कई बार क्या होता है कोई अनजान ही लोग इस तरह से हेल्प कर कर जाते हैं एक एंजल की तरह, जो हम लोग इमेजिन भी नहीं कर रहे थे, कभी सोचा भी नहीं होता कि हाँ हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं मोस्टली जो हम लोगों को जानते हैं, हमारे फैमिली फ्रेंड्स हैं, और उनसे नहीं मिलती हम लोगों को हेल्प, और कोई स्ट्रेंजर आके एकदम से हमारी हेल्प कर देता है एक एंजल की तरह। वो इसलिए क्योंकि ईश्वर ने ही उसको भेजा होता है हेल्प करने के लिए, ताकि आपको अब किसी चीज़ की कमी ना महसूस हो। तो पॉजिटिव रहना यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ग्रेटिट्यूड पे करना, ब्लेसिंग्स को काउंट करना, जो हम लोग इस कोर्स में भी करने वाले हैं।
यहाँ पर मैसेज आ रहा है कि हेल्प हर तरह की आपको भेजी जा रही है, जिसको जहाँ पर भी जिस तरह की भी हेल्प चाहिए वो आपको मिलेगी, लेकिन आपको अपने आप के जो you know victim वाले पैटर्न्स रहे हैं, आपको लोग ट्रिक कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, मैनिपुलेट कर रहे हैं, आपको उन पैटर्न्स में नहीं रहना है। ये भी ईश्वर की आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने आप को उस एनर्जी में नहीं रखना है, आपको आगे बढ़ाना है, अपनी सेल्फ वर्थ को समझना है, उन रिसोर्सेज को यूज़ करना है जो आपकी तरफ आ रहे हैं आपको आगे बढ़ाने के लिए। और साथ में एक और मैसेज है यहाँ पर, जितना आप अपने नेगेटिव पैटर्न से में से अपने आप को निकालोगे, चाहे वो नेगेटिव पैटर्न्स लोगों की, की तरफ से क्रिएट किए हुए हैं या आप एक रिलेशनशिप में हो ऐसे जहाँ पर नेगेटिव पैटर्न्स को फॉलो करते जा रहे हो, टॉक्सिक रिलेशनशिप्स हो सकते हैं आपके, कुछ भी ऐसा, या खुद के नेगेटिव सोच हो सकती है, कुछ भी ऐसा जिसको आपको अब रिपीट नहीं करना है। जब आप उन चीज़ों को रिलीज़ करोगे तो बहुत सारी जगह बनेगी, बहुत सारे प्लेस को आप क्रिएट करोगे जहाँ पर आप इस अबंडेंस को भर सकते हो, इन खुशियों को जगह दे सकते हो, रिसीव कर सकते हो बहुत कुछ, बहुत सारी ब्लेसिंग्स, अबंडेंस, वो जगह बनाने की आपको ज़रूरत है, उसके लिए रेडी रहिए। और पैटर्न से, किसी भी तरह के पैटर्न से, राइट, जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं, उन पैटर्न्स को तोड़ दीजिए, निकल आइए उन पैटर्न से बाहर, ताकि अब ये सारी खुशियां आप रिसीव कर सकें ईश्वर से। फाइनल गाइडेंस देख लेते हैं आप लोगों के लिए। आपको खुद भी इस एनर्जी में नहीं रहना है कि आपने आ, हम लोग बोलने लग जाते हैं ना कि अगर मैं ये ऐसे कर लेती या ऐसे कर लेती ऐसा हो जाता, ऐसा कर, कर लेते तो ऐसा हो जाता, मैंने ऐसे क्यों नहीं किया है। उस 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 स्ट्रगल में भी अपने आप को नहीं रखिए। आप बिल्कुल सही जगह पे राइट now हो जहाँ पर आपको होना चाहिए। तो ये डिवाइन टाइमिंग है। अपने आप को ये आ, वो मत कीजिए कि हाँ आ, मेरी ज़िंदगी रुकी हुई है क्योंकि मैंने ऐसे नहीं किया, वैसे नहीं किया, कुछ भी ऐसा, ये सब बातें बोलकर वो मत कीजिए। ये समझ जाइए कि आप बिल्कुल सही समय पर सही काम कर रहे हो और सही जगह पर हो, आप इन मैसेजेस को आप रिसीव कर रहे हो। ये डिवाइन टाइमिंग राइट now आपकी शुरू हो चुकी है, जहाँ पर आपको आपकी झोली में अब बहुत सारी खुशियाँ आने वाली हैं। तो जब हम लोग पुरानी बातें याद करते हैं, दोबारा से उनके साथ कनेक्ट हो जाते हैं, किसी न किसी लो वाइब्रेशन में चले जाते हैं, तो वो जगह जो लो वाइब्रेशन है वो ठीक नहीं है रिसीव करने के लिए, पॉजिटिव एनर्जी के साथ जुड़ने के लिए वो जगह ठीक नहीं है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, राइट।
बेपरवाह होने के लिए कुछ लोगों को यहाँ पर वो है जो बहुत ज़्यादा सोच सोच के एक एक कदम को इतनी सीरियसनेस से, स्ट्रेस के साथ उठाते हैं। थोड़ा अपने आप को बेपरवाह कीजिए, चाहे वो लोगों की ओपिनियन हो और आप आपकी खुद की वो हो। एक आपने जो एक दायरा बना लिया है, एक अपने आप को लिमिट कर लिया है, उससे आपको थोड़ा सा बाहर निकलने की ज़रूरत है यहाँ पर। और अपनी आपकी you know आप खुश होने से भी जो डरते हो उसको से भी बाहर निकलने की आपको ज़रूरत है, ठीक है। डर डर के खुश होते हो, डर डर के जीते हो, उससे भी आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है और अपने आप को पंख लगाने की ज़रूरत है। वाह <laughs> अपने आप को विंग्स देने की ज़रूरत है, you know. तो पंख दीजिए अपने आप को, अपनी ड्रीम्स को पंख दीजिए और फॉलो कीजिए ड्रीम्स। तो ये थी बहुत इंटरेस्टिंग आज की reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like, share, subscribe जरूर करें मेरे चैनल को और ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। और अगर आप मैजिकल ग्रेटिट्यूड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप पर या फिर ईमेल एड्रेस पर आप मुझे मैसेज सेंड कर सकते हैं और अपना अपना व्हाट्सएप नंबर सेंड कर सकते हैं। Thank you, thank you, thank you, thank you so much for watching and have a blissful day. Bye for now.